सम्राट पृथ्वीराज चौहान राजकीय महाविद्यालय अजमेर से Pratibha Sharma. भौतिक भूगोल के अंतर्गत इससे पूर्व भी हमने पृथ्वी की उत्पत्ति से संबंधित जितनी संकल्पनाएँ, जो विचारधाराएँ थी, उनके विषय में हमने जाना कि या तो जो सौर मंडल है उसकी उत्पत्ति, सौर मंडल हमारा अभिप्राय पृथ्वी के अध्ययन से है कि पृथ्वी की उत्पत्ति कैसे हुई और पृथ्वी सूर्य का एक अभिन्न अंग है। तो इसमें दो तरह की संकल्पनाएँ हमारे सामने आई, एक तो एक तारक और द्वैतारक। तो we have been learning about the origin of the earth under the origin of the solar system because inseparable part the earth is that of the solar system. And we have learned that the hypothesis, the two types of hypothesis have been formulated related to the origin of the earth, that is one parental monistic and dualistic, that is biparental theory. आज हम द्वैतारक सिद्धांत के विषय में जानेंगे। उसके अंतर्गत Chamberlin और मोल्टन महोदय के द्वारा प्रस्तावित जो ग्रहाणु परिकल्पना है जिसके माध्यम से पृथ्वी की उत्पत्ति हुई, उसके विषय में जानेंगे। We learn about the origin of the earth as suggested by Chamberlin and Moulton. अब ये देखते हैं कि जो Chamberlin, थॉमस क्रॉडर Chamberlin एक भूगर्भवेत्ता थे और फॉरेस्ट रे मोल्टन एक खगोल शास्त्री थे। तो इन दोनों के योगदान से संकल्पना क्या रही, इसके विषय में जानते हैं। Chamber Thomas Crowder Chamberlin was basically a geologist, whereas Forrest Ray Moulton was an astronomer, and uh, their hypothesis is a catastrophic hypothesis. So uh, इससे अभिप्राय है विध्वंसकारी। उन्होंने जो समझाने का प्रयास किया कि किसी एक तारे से सूर्य के टकराने से विध्वंस हुआ और उस विध्वंस के परिणाम स्वरूप पृथ्वी की उत्पत्ति हुई। So they they formulated their hypothesis in the year 1905 in which the planets of the solar system are seen to arise from an encounter between the sun and the another star. तो इनके अनुसार, मोल्टन और Chamberlin महोदय के अनुसार एक तारा था जो जिसकी भिड़ंत, जिसकी टक्कर सूर्य से हुई और उसके प्रतिफल में सौर मंडल के विभिन्न सदस्यों की उत्पत्ति हुई। अब ये जो प्लैनेटेसिमल जो हाइपोथेसिस है, ये ग्रहाणु परिकल्पना, इसमें मोल्टन महोदय और Chamberlin महोदय ने क्या तथ्य प्रस्तुत किए, ये इस स्लाइड में स्पष्ट है।
Geologist Chamberlin and Forrest Ray Moulton propose the theory in 1905। ये हम चर्चा कर चुके हैं कि इन्होंने इस परिकल्पना का, जो इस सिद्धांत का प्रतिपादन 1905 में किया। The sun existed before the formation of planets. इनके अनुसार सूर्य ये ग्रहों की जो उत्पत्ति हुई उससे पूर्व में ही, पहले से ही विद्यमान था। A star came close to the sun, और इस सूर्य के नज़दीक एक तारा बड़ी तीव्र गति से आया। Because of the gravitational pull of the star, small gaseous bodies were separated from the sun. और ये जो गुरुत्वाकर्षण जो था सूर्य का, जिसके प्रभाव से ये तारा सूर्य से टकराया था, और जो तारे का जो गुरुत्वाकर्षण था जो टकरा रहा था सूरज से, उसके गुरुत्वाकर्षण और टक्कर के परिणाम स्वरूप कुछ जो गैसीय तत्व सूर्य से बाहर की ओर निकल पड़े, उनका बाहर की ओर पृथक हुए। These bodies on cooling became small planets. और यही जो तथ्य, ये जो जितना भी जो ग्रहाणु थे, जो बारीक कण थे जिनका सूर्य से विस्फोट हुआ था, उनके अनुसार Chamberlin महोदय और मोल्टन महोदय के अनुसार जब ये ठंडे हुए तो इनसे ग्रहों की उत्पत्ति हुई। During rotation, the small planetesimals collided and formed planets. तो जब ये सारे टुकड़े जो विलग होने वाले सूर्य से, तो ये अपनी धुरी पर घूम रहे थे, और जब ये जो थे परस्पर टकराए इन छोटे-छोटे ग्रहाणुओं में जो सूर्य से निष्कासित पदार्थ थे, उनके टकराने से ही जाकर के जो प्लैनेट्स हैं, जो ग्रह हैं, उनकी उत्पत्ति को बताया। तो इस स्लाइड में इन दोनों महोदय के अनुसार इनकी संकल्पना का आधार क्या थे, इन बिंदुओं के विषय में हमने जाना। अब इस स्लाइड में हम देखते हैं कि सूरज है और फिर एक तारा है जो तेजी से इसकी ओर टकरा रहा है, और ये जो और छोटे-छोटे से गोले हैं ये ग्रहाणु हैं, ये निकले हुए पदार्थ हैं, वे अणु हैं, वे कण हैं जिनके आ, आ, समय के साथ एक लंबी अवधि के बाद ठंडे होने से ग्रहों की उत्पत्ति हुई। अब जो थॉमस क्रॉडर थे उन्होंने क्या बताया, Thomas Crowder, Chamberlin and Forrest Ray Moulton, तो इनके द्वारा प्रस्तावित ये परिकल्पना है Chamberlin Moulton प्लैनेटेसिमल हाइपोथेसिस, और इनकी जो परिकल्पना है ये ग्रहाणु परिकल्पना है। That a star passed close enough to the sun creating huge tide and causing material to be ejected. तो ये अभी हमने इससे पूर्व वाली स्लाइड में देखा कि एक तारा तीव्र गति से आया सूर्य के नज़दीक और उसके गुरुत्वाकर्षण से उसमें एक उभार हुआ, सूर्य से कुछ पदार्थ निकल करके विलग हो गया कणों के रूप में। The action of the two forces would create a ring of materials with the plane of the sun's equator. और जो सूर्य का जो विषुवत रेखीय क्षेत्र है उसके चारों ओर ये जो फोर्स था, ये जो बल था तारे के टकराने से, तो उसके प्रभाव से कई सारे रिंग्स, कई सारे छल्ले सूर्य के चारों ओर बन गए। अभी हम अगली स्लाइड में इसको अवलोकन करेंगे। This process forms several concentric rings that would eventually form planets. और ये जो कई सारी एक के अंदर संकेंद्रित कई सारे वलय बने और उन वलयों में जो विभिन्न प्रकार के ग्रह आज विद्यमान है। यद्यपि आज हम आठ प्लैनेट्स के बारे में, आठ ग्रहों, सौरमंडल के आठ ग्रहों के विषय में जानते हैं, लेकिन पूर्व में जब ये संकल्पनाएं बनी थी पृथ्वी के संदर्भ में, तो प्रत्येक विद्वान का मत ये था कि नौ छल्ले बने और नौ ग्रहों की उत्पत्ति हुई, उन्होंने यम को भी इसमें शामिल किया था। ये हम अवलोकन कर लेते हैं। ए वाला जो भाग है, initially this was the beginning stage के वास्तविकता में सूर्य क्या था, फिर भी वो टक्कर खाने से जो गोल गोल इसमें फैलाव हुआ है, बिखराव हुआ है, बीच में उभार और चारों तरफ फैलाव। फिर सी वाले में जो फ्यू मिलियन ईयर्स अगो, कुछ मिलियन वर्ष पूर्व का चित्र बताया है, इसमें किस तरह से क्रमशः है धीरे धीरे सौर मंडल की उत्पत्ति और हमारी पृथ्वी की उत्पत्ति हुई। तो ये जो है इसमें वलय बने हैं सी वाले में कि धीरे धीरे, और ये जो डी में देखते हैं हम कई सारे कण बिखर गए, और ई वाले में अंततः जो 100 मिलियन वर्ष पूर्व की स्थिति बताता है उसमें किस तरह से इन गोल गोल छल्लों में परिक्रमण करते हुए, सूर्य के चारों ओर परिक्रमण करते हुए विभिन्न ग्रहों की उत्पत्ति हुई। और ये जैसे कि Chamberlin महोदय और मोल्टन महोदय का कहना है कि ये जो कण निकले थे सूर्य से, तो ये किस तरह से परस्पर जुड़ते चले गए, टकरा टकरा करके जुड़ करके बड़े आकार में बढ़ते गए, और फिर नाभि, जो नाभिकीय है, जो प्रारंभिक अवस्था थी पृथ्वी की, वो बनी, और अंततः जो काले गोले वाला गोला, भीतरी काला और बाह्य गोला जो बना हुआ है, इससे वस्तुतः प्रत्येक ग्रह की रचना हुई। So this is shown in the figure that earlier it was the dust having 1 millimeters of diameter, then eventually with the passage of time when these particles collided, they combined together, and here the third one is the planetesimal and the fourth one is the nuclei that gave rise finally to the earth planet as shown in the figure.
These smaller masses quickly cooled and became numerous small bodies called planetesimals. तो ये छोटे छोटे जो कण थे ये बहुत ही तुरंत तुरंत टकरा टकरा करके ठंडे हुए एक समय बाद और उनके प्रतिफल में ठंडे होने के साथ साथ में ये जुड़ते चले गए और छोटे छोटे प्लैनेटेसिमल्स जो हैं ग्रहाणु बने। Accretion of planetesimals created the larger bodies और प्रोटोप्लैनेट्स। और जब ये जुड़ करके बहुत ही वृहत आकार के बन गए तो बहुत ही वृहत उनसे ग्रहों की, बड़े विशाल ग्रहों की रचना हुई। अब ये जो हमने जाना कि किस, क्या आधार था Chamberlin महोदय और मोल्टन महोदय का, कि उन्होंने सिर्फ यह बताने का प्रयास किया कि it was a bi star hypothesis ये और and it is a catastrophic, ये द्वैतारक है, दो तारों के प्रतिफल में पृथ्वी और सौरमंडल के अन्य ग्रहों की रचना हुई। एक तारा पृथ्वी से टकराया, सूर्य से टकराया और सूर्य का पदार्थ निकला। वो पदार्थ बहुत तीव्र गति से घूर्णन कर रहा था, समय के साथ वो जुड़ता चला गया, ठंडा हो गया और फिर जो क्योंकि छल्ले के रूप में ये पदार्थ एकत्रित होता चला गया पृथ्वी के सूर्य के गुरुत्वाकर्षण के प्रभाव से, और अंततः जब ये ठंडे हुए तो इनके परिणाम स्वरूप विभिन्न जो ग्रह वर्तमान में देखने को मिलते हैं सौरमंडल, जिनके विषय में हम अध्ययन करते हैं, तो इनकी उत्पत्ति हुई। Chamberlin also tried to explain the occurrence of the atmosphere and oceans along with the formation of earth. जो Chamberlin और मोल्टन महोदय ने ये पृथ्वी और सौरमंडल के विभिन्न ग्रह उपग्रह की उत्पत्ति पर प्रकाश डाला, साथ ही साथ में उन्होंने अपने सिद्धांत में इस बात को भी स्पष्ट किया कि वायुमंडल जो पृथ्वी को चारों ओर से आवृत है और जो सागरीय भाग हैं उनकी भी रचना इसी के परिणाम स्वरूप हुई। Now about the criticism, क्योंकि जितने भी विद्वान अपने मतानुसार, अपने ज्ञान अनुसार विभिन्न अपनी परिकल्पनाओं को का प्रतिपादन करते हैं और उसके संदर्भ में कई सारे प्रमाण जुटाने का प्रयास भी करते हैं, पर क्योंकि उनका वैज्ञानिक हर पक्ष से कहीं ना कहीं पुष्टि हो जाए, वो संपूर्ण हो, ये संभव नहीं रहता, कुछ ना कुछ उसमें कमियाँ देखने को मिलती हैं। तो विभिन्न विद्वानों ने इनके द्वारा प्रतिपादित जो सिद्धांत था उसमें बहुत सारी कमियाँ सामने उभर कर आईं जो आलोचना के बिंदु बनी। अब इन बिंदुओं को हम देख लेते हैं क्रिटिसिज्म आलोचना के तहत। The first one, the collision would have led to dust formation. उनका कहना है विभिन्न विद्वानों का कि जब ये परस्पर टकर, जब तारा सूर्य से टकराया यदि, तो वो जो उससे टूट करके जो टुकड़े हुए थे वो या तो गैसीय अवस्था में या फिर रेत के कण जैसे आकृति में निर्मित होने चाहिए थे। दूसरा बिंदु है Jeffrey criticized the formation of such huge planets out of the small mass that was ejected out of the sun. Jeffrey महोदय का उन्होंने भरसक आलोचना की इनकी कि जब सूर्य से वो एक खंड टूट करके बाहर आया तो उस जरा से, से भाग के विखंडित होने से इतने बड़े विशालकाय जैसे जुपिटर और सैटर्न जो हैं उन जैसे प्लैनेट्स शनि और बृहस्पति जैसे बड़े बड़े विशाल ग्रहों की रचना कैसे हो सकती है? The third one, the orbits of the planets formed out of the collision would have been elliptical or oblate than being circular. जो मोल्टन और Chamberlin महोदय ने ये बताया कि सूर्य के गुरुत्वाकर्षण से जो निकलने वाला पदार्थ था वो एक वृत्ताकार छल्ले जैसे उन्होंने जो पथ था, परिक्रमण पथ था, वो गोलाकार अभिव्यक्त किया, जबकि वास्तव में उन्हें अंडाकार होना चाहिए था। तो ये भी एक आलोचना का बिंदु रही है, क्योंकि उन्होंने जो पथ बताया परिक्रमण पथ, वो गोलाकार है, जबकि वास्तविकता में वो अंडाकार देखने को, अंडाकार के विषय में ज्ञात हुआ है। The earth at the initial stage itself was in solid state as expressed in the hypothesis is also part of is also point of criticism. हम ये जानते हैं कि पृथ्वी में कहीं ना कहीं गैसीय अवस्था, कहीं तरल अवस्था है। तो जैसा कि Chamberlin और मोल्टन महोदय ने बताया कि आरंभिक अवस्था में ही पृथ्वी जो थी वो ठोस थी, तो ऐसा नहीं है। इसमें तरल का होने के विषय में उन्होंने कोई प्रकाश नहीं डाला, जो कि एक आलोचना का बिंदु बन जाता है। The formation of the hypothesis, the formation of the atmosphere around earth is also a subject of criticism by the solid earth. तो ये एक बहुत महत्वपूर्ण है बात कि Chamberlin और मोल्टन महोदय जैसा कि उन्होंने बताया कि आरंभिक अवस्था से ही पृथ्वी जो थी ठोस रूप में थी, तो किस तरह से एक ठोस वाले को आवृत करता हुआ गैसीय वायुमंडल विद्यमान हो सकता है, तो ये भी एक आलोचना का बिंदु रहा है।